हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल KAVINDRA BHAIYA पर। तो दोस्तों, आज हम लोग कक्षा 8 का grihdarshika पढ़ेंगे। आज हम लोग पाठ 4 पढ़ेंगे। हमारे पाठ का नाम है samanya_bimariyan av bachav। तो चलिए अभ्यास प्रश्न देखते हैं। पहला है वस्तुनिष्ठ प्रश्न। इसमें पहला प्रश्न है सही मिलान करिए। तो देखिए इसको मान लेते हैं कि ये ए है और ये बी है, तो हम लोगों को ए से बी को मिलाना है। तो चलिए मिलान करते हैं। एनोफिलीज, इसको हम लोग मिला देंगे मलेरिया में। पिस्सू, इसको हम लोग मिला देंगे प्लेग में। क्यूलेक्स, इसको हम लोग मिला देंगे एडिज में। डेंगू है, इसको हम लोग मिला देंगे फाइलेरिया में। तो चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न दूसरा है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसमें क नंबर प्रश्न है विश्व मलेरिया दिवस को मनाया जाता है। तो रिक्त स्थान पे भर देंगे 25 अप्रैल। ख नंबर प्रश्न है चिकनगुनिया मच्छर के काटने से होता है। तो देखिए ये रिक्त स्थान पे भर देंगे एडीज एजिप्टी। ग नंबर प्रश्न है मस्तिष्क ज्वर का प्रकोप माह में अधिक होता है। तो रिक्त स्थान पे भर देंगे जुलाई से अक्टूबर। जो मस्तिष्क ज्वर प्रकोप है वो जुलाई से अक्टूबर माह में अधिक होता है। चलिए प्रश्न दूसरा देखते हैं, अति लघु उत्तरीय प्रश्न। इसमें क नंबर प्रश्न है मलेरिया किस मच्छर के काटने से होता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा मलेरिया रोग एनोफिलीज मादा मच्छर के काटने से होता है। दोस्तों आप सभी को एक बात याद रखना है कि कभी भी नर मच्छर नहीं काटता है, हमेशा मादा मच्छर ही मनुष्य का खून निकालती हैं या उन्हें काटती हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। यह मच्छर जब स्वस्थ व्यक्ति को काटता है तो उसके रक्त में मलेरिया के कीटाणु प्रवेश करके रोग उत्पन्न करते हैं। प्रश्न ख नंबर है निमोनिया में कौन सा अंग प्रभावित होता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा निमोनिया में प्रायः एक ही फेफड़ा प्रभावित होता है। कभी-कभी दोनों ही फेफड़ा साथ-साथ या एक के बाद एक रोग से प्रभावित होता है। यानी कि निमोनिया जो है वो फेफड़े में होता है। ऐसा कभी देखा गया है कि कभी एक फेफड़ा में लगता है या फिर।
दोनों फेफड़ों में होता है या पहले एक फेफड़ा में लग जाएगा यानी रोग प्रभावित हो जाएगा, फिर दूसरे में होगा। चलिए प्रश्न ग नंबर देखते हैं, ई ई एस का पूरा नाम क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा एक्यूट एन्सेफलाइटिस सिंड्रोम। तो चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न तीसरा है लघु उत्तरीय प्रश्न। इसमें क नंबर प्रश्न है, जुकाम होने के कोई दो कारण लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, जुकाम के कारण निम्न हैं। पहला, तापमान में परिवर्तन, बंद तथा गर्म स्थान में खुली ठंडी जगह में आना। और दूसरा है मुख, नाक व गर्दन में दोष पैदा होना। चलिए प्रश्न ख नंबर देखते हैं, डेंगू बुखार के कोई चार लक्षण लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा चार लक्षण निम्न हैं। कौन कौन से, चलिए देखते हैं। कभी कभी रोगी के शरीर में आंतरिक रक्तस्राव भी होता है, जिससे शरीर में प्लेटलेट्स का स्तर कम होता हो जाता है। दूसरा है सर दर्द, आँखों में दर्द, बदन दर्द, जोड़ों में दर्द होना। तीसरा है भूख कम लगना, जी मचलना, दस्त लगना। चार नंबर है त्वचा पर लाल चकत्ते आना। चलिए देखते हैं प्रश्न चौथा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। इसमें क नंबर प्रश्न है, चिकनगुनिया के रोग के लक्षण एवं उससे बचने का उपाय लिखिए। तो ये पहले लक्षण देखेंगे, तो चलिए देखते हैं। लक्षण है सिर दर्द, जुकाम व खांसी। दूसरा है जोड़ों में दर्द व सूजन। तीसरा है तेज बुखार, नींद न आना। चौथा है शरीर पर लाल रंग के चकत्ते का होना। पाँच नंबर है आँखों में दर्द व कमजोरी। चलिए आगे देखते हैं। ख नंबर है मस्तिष्क ज्वर के कारण एवं लक्षण लिखिए। तो पहले हम लोग कारण देखेंगे, फिर उसके बाद इसका लक्षण देखेंगे। तो चलिए कारण देखते हैं। कारण है यह रोग फ्लेविवायरस से संक्रमित मच्छर के काटने से फैलता है। इस रोग का प्रकोप वर्षा ऋतु एवं उसके उपरांत जुलाई से अक्टूबर में अधिक होता है, जिस समय मच्छरों की संख्या अधिक होती है। दूसरा है जापानी।
इंसेफ्लाइटिस वायरस के मुख्य वाहक सुअर है। यदि एक भी मच्छर इन्हें काटने के बाद स्वस्थ व्यक्ति को काट ले तो इस रोग का संक्रमण उस व्यक्ति को हो जाता है। चलिए इसके लक्षण देखते हैं। इसके लक्षण हैं, पहला लक्षण है तेज बुखार आना, चिड़चिड़ापन होना। दूसरा है सिर में तेज दर्द, शरीर में थकावट होना। तीसरा है बोलने में परेशानी होना। चौथा है आंखें लाल एवं चढ़ी चढ़ी होना। पाँच नंबर है बेहोशी आना। छः नंबर है दांत बंध जाना, हाथ पैरों में अकड़न। सात नंबर है झटके लगना एवं मुख से झाग निकलना। तो इसके यही लक्षण हैं। तो दोस्तों, आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।